हेलो दोस्तों तो आज मैं शाम को छत पर आया हुआ हूँ। ये बैकग्राउंड आप अक्सर देखते होंगे, पीछे जो वॉल पर प्लांटर लगा हुआ है, इसमें लगा था टर्टल वाइन, जो कि अब देख सकते हैं इसकी हालत बहुत ही ज़्यादा बुरी है। दरअसल ये आई लेवल से थोड़ा सा ऊपर लगा हुआ है तो मिट्टी गीली है या सूखी पता नहीं चलता है। उसी की वजह से रूट रॉट की प्रॉब्लम इस पर आ गई है। टर्टल वाइन की सभी रूट गल गई हैं, लेकिन इससे कटिंग लेकर हम काफ़ी सारे कंटेनर तैयार कर सकते हैं। तो देख सकते हैं टर्टल वाइन की ही एक वैरायटी है। अब मैं इस कंटेनर में ये वाला पौधा ग्रो करने वाला हूँ। तो इस तरह के काफ़ी सारे वेस्ट कंटेनर में मैं पौधे को ग्रो करता रहता हूँ और जब कोई कंटेनर खाली रहता है तो उसमें मैं इस, उसी पौधे को रिपोर्ट कर देता हूँ। तो देख सकते हैं मिट्टी तो बहुत ही ज़्यादा मतलब ख़राब सी थी, पूरी गीली हुई है तो और इस टाइम मेरे पास सॉइल भी नहीं है तो फ़िलहाल इसी में मैं इसे रिपोर्ट करूँगा। थोड़ी सी कोकोपीट में मिला दूँगा और मिट्टी को वेल ड्रेन बना दूँगा, थोड़ी सी कंपोस्ट ऐड करूँगा और एक अच्छी सी सॉइल तैयार हो जाएगी। तो ये जो आप देख रहे हैं, ये है कोकोपीट। मैं लगभग सभी सॉइल में कोकोपीट का यूज़ ज़रूर करता हूँ। कोकोपीट मिट्टी को पोरस बनाता है, जिसमें, जिससे पौधे की रूट्स बहुत हेल्दी ग्रो करती हैं, बहुत फास्ट ग्रोथ करती हैं और जब पौधे की रूट्स अच्छे से ग्रो करती हैं तो पौधा भी हेल्दी रहता है। तो मिट्टी हमेशा वेल ड्रेन ही बनानी चाहिए और आप देखेंगे तो समय के साथ इसके होल्स भी पूरी तरह से कवर हो गए थे, जिससे एक्स्ट्रा वाटर ड्रेन आउट नहीं हो रहा था और रूट रॉट की प्रॉब्लम आई। तो नीचे की ओर बेस में मैं सूखे पत्ते का यूज़ कर रहा हूँ ताकि होल वगैरह कभी भी बंद ना हो। तो पोरस मिट्टी मैंने तैयार कर ली है और इसी में मैं अब टर्टल वाइन को ग्रो करूँगा। और ये कंटेनर लगभग दो साल पहले, दो से डेढ़ साल पहले मैंने परचेज़ किया था। सिक्सटी रुपीज़ में मुझे मिला था क्योंकि मुझे रीज़नेबल लगा और मुझे अपने बैकग्राउंड के लिए कुछ ना कुछ तो चाहिए हो, चाहिए ही था और सबसे कलरफुल मुझे यही लगे थे तो मैंने परचेज़ कर लिया था। और देख सकते हैं वीड भी इसमें लगी हुई है और ये टर्टल वाइन बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है, एक बार ही ऐड करने की ज़रूरत पड़ती है। मैं तो नर्सरी से इसकी टेन रुपीज़ में कटिंग लेकर आया था। तो मैं बहुत ही ज़्यादा बजट में गार्डनिंग करता हूँ, आपको पता होगा। तो मैं कटिंग वगैरह भी नर्सरी से परचेज़ करके ला, ले आता हूँ, जो कि मुझे पता रहता है कि आसानी से कटिंग से ग्रो हो जाएंगी। तो देख सकते हैं कंटेनर में लगने के बाद ये बहुत ही सुंदर लग रहा है। टर्टल वाइन वैसे भी बहुत ही सुंदर प्लांट होता है, दिखने में भी सुंदर लगता है, प्लस बहुत ही ज़्यादा हार्डी भी रहता है और नर्सरी में टेन से ट्वेंटी रुपीज़ में पॉली बैग में मिल भी जाता है।
तो देख सकते हैं ये रील के लिए मैंने वीडियो बनाया था, सोचा रील डालने से पहले ही आपके साथ शेयर कर देता हूँ। और ये वीडियो भी बहुत ज़्यादा पहले ही मैंने शूट किया था, जो मैंने इस बैकग्राउंड में जो मेकओवर वीडियो डाला था, मेकओवर रील वीडियो डाला था, उससे एक दिन पहले मैंने शूट किया था। तो काफ़ी पुराना था, तो मैंने सोचा आज मैं आपके साथ शेयर भी कर देता हूँ। और देख सकते हैं एक रील बनाने में बहुत ज़्यादा चोचले करने पड़ते हैं। तो एक छोटी सी रील 40 से 50 सेकंड की रील बनाने के लिए हमें 10 से 15 मिनट का फुटेज जो है वो शूट करना पड़ता है और उसके बाद एडिट करके 40 सेकंड का रखना पड़ता है। तो देख सकते हैं जो गल गया था उससे भी मैंने इस कंटेनर में डाल दिया। थोड़ी सा वेल ड्रेन सॉइल जो मैंने बनाया है वो मैंने इसमें डाल दिया है और पानी डालूँगा, वाटरिंग करूँगा और ये आसानी से ग्रो हो जाएंगे। तो एक वीडियो के लिए काफ़ी ज़्यादा शूट करना पड़ता है, काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। तो आप लोग इसी तरह से मेरे वीडियोस को प्यार देते रहिए और अपने दोस्तों के साथ जिससे गार्डनिंग पसंद है उसके साथ वीडियो को शेयर भी आप कर सकते हैं। तो देख सकते हैं रिपोर्टिंग के बाद वाटरिंग करना है और इसके बाद मैं वॉल पर अटैच कर दूंगा। और ये जो गला हुआ मैंने इसमें डाला है उसे मैं थोड़े दिन के लिए शेड में रख दूंगा जहाँ पर मॉर्निंग की धूप आती हो। तो रिपोर्टिंग तो हो गई है और कहीं पर आपको टर्टल वाइन का प्लांट देखने को मिले तो कटिंग ले आइएगा, कटिंग से ग्रो करिएगा और इससे फुल धूप और शेड दोनों जगहों पर आप इसे ग्रो कर सकते हैं। तो देख सकते हैं इस तरह का ये कंटेनर था, पीछे वॉल पर अटैच करने के लिए दो होल भी थे। कीड़ों का ये घर भी बन चुका था क्योंकि मैंने जब पहली बार एक से डेढ़ साल पहले अटैच किया था उसके बाद मैंने इसे निकाला भी नहीं था। और हाँ, कुछ लोग पूछ रहे थे सीलन वगैरह की प्रॉब्लम नहीं आती है क्या, तो सीलन की प्रॉब्लम फ़िलहाल मुझे तो नहीं देखने को मिली है और मैंने बहुत सारे कंटेनर्स को वॉल पर अटैच किया है। अगर आपको ऐसा लगता है तो आप वाटरिंग थोड़ा कम करिए, उसी हिसाब से वाटरिंग करिए। दरअसल अगर एक्स्ट्रा वाटर हो से ड्रेन आउट होता है तो कई बार वॉल भी गंदी हो जाती है, तो मैं अक्सर ऐसा करता हूँ कि कम ही वाटरिंग करता हूँ। बारिश वगैरह में जब ज़्यादा हो जाती है तो वॉल थोड़ी सी गंदी हो जाती है, लेकिन बारिश इतनी होती है कि हमें साफ़ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। एक टाइम के बाद बारिश खुद ही वॉल को साफ़ भी कर देती है। और जब मैं वाटरिंग करता हूँ तो बहुत ही कम वाटरिंग करता हूँ, इतना करता हूँ कि एक से दो दिन में पानी पूरी तरह से सूख जाए। तो देख सकते हैं वॉल पर ये अटैच हो चुका है। नीचे वाला कंटेनर भी मुझे लगता है उसमें भी कुछ पौधा लगाना पड़ेगा। आप मुझे सजेस्ट कर सकते हैं मुझे कौन सा पौधा लगाना चाहिए। और देख सकते हैं सुंदर सा प्लांटर तैयार है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।